नवंबर का महीना यानी कि सब्जी की महँगाई का महीना। जानते हैं भाई, आप सब जानते हैं कि नवंबर के महीने में सब्जियों के भाव जो हैं कि आसमान को छूते हैं। ऐसे में आप सही तरीके से अगर sabji ki kheti नहीं करते हैं तो आपको भारी नुकसान हो सकता है। ऐसे में आज हम आपको ऐसे सब्जियों के बारे में बताएँगे जो कि आपको गरीबी के दलदल से, चाहे आप कुछ भी हो, लोन हो, सभी दलदल से आपको बाहर निकालने वाली ये सब्जियाँ हैं जो कि नवंबर के महीने में हर किसान को लगानी चाहिए। सबसे पहले हम बात करेंगे टमाटर की। अगर आज हम टमाटर की मार्केट में वैल्यू जाने तो टमाटर की भाव लगातार बढ़ते जा रहे हैं। कुछ दिनों पहले टमाटर के भाव तीस रुपये किलो मिल रहे थे, आज पचास रुपये किलो टमाटर के भाव चढ़ चुके हैं। ऐसे में किसान भाई, अगर आपने अभी तक टमाटर की खेती नहीं की है ना, तो ज़रूर टमाटर की खेती कीजिएगा, बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है। क्योंकि टमाटर की प्राइस लगातार बढ़ती ही जा रही है, कम होने का नाम नहीं ले रही है, लगातार प्राइस बढ़ रही है, जिससे आपको भी ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। इसलिए मैं कहूँगा कि आप टमाटर की खेती ज़रूर करें। टमाटर की खेती करने के लिए ज़्यादा टाइम आपको नहीं देना स्पेंड करना पड़ता है। सिंपली सी आपको गाछियों को लगा देना है। आप फिर टमाटर की खेती का नर्सरी तैयार कर लीजिए और एक लाइन से लगा दीजिए। लगाने के बाद कुछ जालियाँ दे दीजिए ताकि टमाटर के छल्ले हैं लगे लगातार अच्छे तरीके से ग्रोथ कर सकें और अच्छे अच्छे फल ले सकें। इसके दोस्तों आपको अच्छी बीज और अच्छे चीज़ों का चॉइस करना पड़ेगा जो कि आपकी ज़मीन के हिसाब से हो। इसलिए आपको टमाटर की खेती करनी ही करनी चाहिए। टमाटर की खेती में बहुत ही फ़ायदा होने वाला है, घाटा तो होने ही वाला नहीं है, सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि टमाटर के लगातार अब दाम बढ़ रहे हैं। पिछले साल भी हमने देखा था टमाटर की खेती में कम से कम ढाई सौ रुपये किलो टमाटर के दाम चले गए थे। अभी तो सिर्फ शुरुआती दिन है, अभी पाँच सौ पचास रुपये किलो टमाटर बिक ही रहे हैं, तो होता है आने में और भी टमाटर के दाम बढ़ सकते हैं। इससे पहले और भी जो नाम, इससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइएगा। सबसे पहले आपको ये कहूँगा कि जब भी आप चैनल सब्सक्राइब करें तो ऑल वाले बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको और हमारे वीडियो के साथ जुड़ सके और आपको नई जानकारियाँ आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। तो किसान भाई, जब आप देखते हैं कि हाँ टमाटर जब भाव इतने बढ़ ही रहे हैं तो देखते हैं कि बाकी और सब्जियों के भाव लगातार बढ़ते जा रहे हैं। अगर हम बात करें गोभी को लेकर के तो यहाँ पे गोभी की भाव लगातार बढ़ रहे हैं। गोभी आज मार्केट में सत्तर रुपये अस्सी रुपये किलो बिक रही है प्रति किलो के हिसाब से। मैंने कई वीडियो में अपने बताया था कि किसान भाई, अगर आप अभी तक गोभी खेती नहीं की है, जल्द से जल्द गोभी खेती कीजिए, अगेती गोभी खेती कीजिए। लेकिन कई सारे किसान भाइयों ने गोभी खेती की और कई सारे किसान भाइयों ने गोभी खेती नहीं भी की है। तो ऐसे में अगर अभी तक आपने गोभी खेती नहीं की है तो अभी भी कोई देर नहीं हुआ भाई, जल्द से किसान भाइयों आप जाकर के गोभी खेती कीजिए, बहुत ही सॉलिड प्रॉफिट होने वाला है। क्योंकि गोभी की रेट अभी अस्सी रुपये किलो है, आने वाले में बढ़ भी सकती है, घट भी सकती है। इसे जल्द से जल्द लगाइए गोभी खेती, कम समय में अधिक फ़ायदा देने वाली ये खेतियाँ हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। गोभी की खेती से आप अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं, बहुत ही कमाल की खेती होती है गोभी की। और गोभी में क्या बात करें तो ब्रोकली हो गई, फूल गोभी हो गई, पत्ता गोभी हो गई। तो यहाँ पे तीन प्रकार की गोभियाँ होती हैं, आप तीनों प्रकार की गोभी ले आइए। तीनों प्रकार की गोभियों का मार्केट में लगातार भाव बढ़ता जा रहा है और लगातार मार्केट में भाव बढ़ता है तो मुनाफा आपको ऑब्वियसली होगा ही होगा। अगर हम बात करें लहसुन को लेकर के तो यहाँ पे लहसुन तो आपको तीन सौ पैंसठ दिनों दिनों तक कमाई करने वाला ये लहसुन की लहसुन है और लहसुन से आप तीन सौ पैंसठ दिन कमाई कर सकते हैं। यानी कि अभी भी दो सौ रुपये किलो लहसुन बिक रहे हैं। तो अभी आप नया लहसुन अगर मार्केट में ले जाते हैं तो वो भी अच्छा खासा भाव मिल जाएगा। अब पुराने लहसुन भी है तो भी आप मार्केट में जाके अच्छा खासा भाव ले सकते हैं। तो लहसुन को आप तीन सौ पैंसठ दिन में बेच सकते हैं और तीन सौ पैंसठ दिन में हर रोज़ बिकना सामान है ये लहसुन। तो यहाँ से अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। इसकी भी कीमत दो सौ रुपये प्लस में चल रही है। अगर हम बात करें किसान भाई प्याज को लेकर के, तो प्याज आज समय प्याज के आंसू रुलाने के लिए काम कर रहे हैं, क्योंकि प्याज के भी भाव इस समय बढ़ चुके हैं। पिछले ही हफ्ते प्याज के दाम तीस रुपये चालीस रुपये किलो चल रहे थे मार्केट में ही, लेकिन आज के डेट में प्याज के भाव लगातार अस्सी रुपये पे प्लस में चल रहे हैं। अस्सी रुपये नमक नब्बे रुपये के भाव में प्याज का दाम जो है लगातार बढ़ चुका है। तो कहीं ना कहीं आपको प्याज की भी खेती कर लेनी चाहिए। अगर आपके पास खेत है, जगह है खाली है, तो प्लीज़ प्याज की खेती ज़रूर करें। अभी भी समय है, अभी भी समय गुजरा नहीं है। अभी भी नवंबर के पंद्रह तारीख या बीस तारीख तक में आप प्याज की खेती का नर्सरी तैयार कर लीजिएगा या फिर मार्केट से ही नर्सरी तैयार की ला कर लगाइएगा, तो कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा होने वाला है। मार्केट में आज की रेट में प्याज की प्राइस तो लगातार बढ़ती जा रही है, लेकिन यहाँ पे जो किसान भाई अभी तक प्याज के, के जो नए प्याज की बीज लेके जा रहे हैं मार्केट में, नए प्याज ले जा रहे हैं, उनको भी अधिक फ़ायदा हो रहा है। तो कहीं ना कहीं प्याज की खेती भी तीन सौ पैंसठ दिन वाली खेती है, इसमें आप लगातार पैसा कमा सकते हैं। अगर हम बात करें और भी सब्जियों के बारे में जो तीस से पैंतीस दिन तैयार होती हैं, तो यहाँ पे तीस से पैंतीस दिनों में अगर हम बात करें तो यहाँ पे मेथी का साग है। मेथी के साग की मार्केट में बहुत डिमांड होती है। ये भी चालीस रुपये पैंतालीस रुपये मुट्ठी देखने को मिलता है मार्केट में और बहुत सारे बीमारियों से लड़ने का फ़ायदा काम भी करता है, डॉक्टर भी सलाह देते हैं। तो यहाँ पे आप मेथी की भी खेती करके अच्छा खासा पैसा कमाते हैं। यानी कि मेथी का साग मार्केट में बहुत सारे लोग चुनते भी हैं और अच्छा खासा मुनाफा भी होता है। तो आप मेथी का साग का ज़रूर उपयोग करें। जहाँ तक कि मेरा सवाल है कि मेथी के साग से भी आपको अच्छा खासा प्रॉफिट होना है, क्योंकि ये कम समय में ज़्यादा उत्पादन और ज़्यादा फ़ायदा देने वाली सब्जियाँ हैं। इसी के साथ हम बात करेंगे पालक को लेकर के, तो यहाँ पे पालक की जो सब्जियाँ हैं वो भी काफ़ी लोग पसंद करते हैं। पालक का जो प्रोटीन से होता है बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, पालक से बहुत ज़्यादा प्रोटीन मिलती है। तो यहाँ पे पालक का भी लोग बहुत इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पालक का भी आप मार्केट में जाकर बेच सकते हैं। पालक की भी आज के डेट में प्राइस तीस से चालीस रुपये प्रति के जी चल रही है। जैसा कि मैंने कई सारे वीडियो में बताया था कि आप अगेती खेती कीजिए, लेकिन बहुत सारे किसान भाई अभी अगेती खेती नहीं कर पाए हैं। किसी की धान खेती खड़ी है, किसी की कटाई चल रही है। तो यहाँ पे अगर आपका खेत खाली हो गया तो जल्द से जल्द पालक और मेथी की, की सब्जी को जल्द से जल्द लगाइए, मार्केट से बहुत अच्छा फ़ायदा होने ही वाला है। इसके बाद किसान भाई हम बात करेंगे लाल भाजी की। लाल भाजी भी यहाँ पे कमाल का काम करती है। लाल भाजी भी ज़्यादा समय नहीं लेती है। आपको लाल भाजी पंद्रह से बीस दिनों के अंदर आपकी साग तैयार हो जाएगी और आप मार्केट से आप अच्छा खासा यानी कि तीसवें दिन आप मार्केट से अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं लाल भाजी को लेकर के। जैसा कि मैंने कल या परसों वाले वीडियो में ही बताया था अपने कि लाल भाजी की कैसे तैयारी की जाती है, तो उसमें भी आप लाल भाजी की वीडियो देख करके लाल भाजी की तैयारी कर सकते हैं, लाल भाजी की खेती कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा फ़ायदा होने वाला है। तो किसान भाई अगर हम बात करें अगले सब्जी को लेकर के तो बहुत ही आसान और बहुत ही कम समय में तैयार होने वाली है मूली की खेती। जी हाँ किसान भाइयों, मूली की खेती की हम बात करें तो यहाँ पे मूली की खेती आप लगा करके बेच करके फिर लगा करके फिर बेच सकते हैं, यानी कि मूली की भी मार्केट में तीस चालीस भाव मिलते ही मिलते हैं प्रति के जी के हिसाब से। तो आप मूली की भी खेती अभी भी कर सकते हैं। टाइम बहुत है, कम समय ज़्यादा बीता नहीं है। अभी भी मूली खेती करेंगे तो मार्केट से अच्छा खासा भाव मिलने ही वाला है, क्योंकि नवंबर में सारी सब्जियां के भाव बढ़ते ही हैं, लगातार बढ़ते ही हैं। दिसंबर के लास्ट तक में सब्जियों के भाव थोड़े डाउन होंगे, फिर आपका फरवरी मार्च मार्च तक में सब्जियों के भाव बढ़ जाते हैं। इसलिए किसान भाई अभी भी समय है, अभी भी आपके पास दो महीने का समय है, दो महीने के अंदर आप अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं। अपने जो चीज़ों को बेच करके, सब्जियों को बेच करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं, अभी भी समय है। तो किसान भाई आप मूली खेती ज़रूर कीजिएगा, इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। किसान भाई अगर हम बात करें आगे चल के और हमें किसी चीज़ की खेती करिए तो यहाँ पे किसान भाई मैं बात करूँगा सेम की खेती बहुत ही लाभदायक होती है। अभी मार्केट ठंडे दिनों में सेम बीन्स की खेती करना बहुत ही फ़ायदेमंद है। सेम और बीन्स की खेती से आप अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं, बहुत ही अच्छा फ़ायदा होता है। सेम भी मार्केट में साठ रुपये सत्तर रुपये के जी भी पर्याप्त मिल रहा है। साठ सत्तर रुपये के जी मार्केट से आप प्याज यानी कि सेम की खेती भी कर सकते हैं। इसके साथ ही आप बीन्स की भी खेती कीजिए, बीन्स में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। सेम और बीन्स की खेती आप लगातार कर सकते हैं। ये ज़्यादा समय तक चलने वाली सब्जियां नहीं हैं, लेकिन ये दो से तीन महीनों में तैयार होने सब्जियां हैं और लगातार आपकी जो कीमत है, आपकी प्रॉफिट को अच्छा मुनाफा दिलाती है मार्केट से। तो यहाँ पे बीन्स और सेम की भी खेती करना बहुत ही लाजमी है। आप बीन्स और सेम की खेती ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हम जो भी सब्जियाँ बताते हैं वो सब्जियाँ मार्केट से आसमान लगातार छू ही रही हैं। मैंने जितने भी अपने वीडियो में सारा बताया है, उस सभी वीडियो में मैंने देखा कि सभी चीज़ों में का दाम रेट लगातार बढ़ रहा है। अगर अभी तक आपने हमें चैनल सब्सक्राइब नहीं किया भाई, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। आपके लाइक और सब्सक्राइबर से ही हमें हौसला बनता है आपके लिए नई नई सब्जियों के बारे में जानकारी लेकर के आना और आपके लिए बताना। तो सकते हैं कि मैंने कई प्रकार की सब्जियों के बारे में बता दिया है। अगर इन सब्जियों के बारे में बात करेंगे तो कहीं ना कहीं आपका प्रॉफिट होने वाला है। अगर इससे भी ज़्यादा आप नीचे वाले काम में करते हैं कम खर्च में, तो यहाँ पे धनिया खेती यानी कि हरे धनिया खेती बहुत ही कमाल करती है।
हरे धनिया का खेती भी आपको तीस दिनों के अंदर तैयार होती है। बहुत ही अच्छे पत्तेदार लच्छेदार धनिया तैयार होगा, अच्छी बीज अच्छी क्वालिटी का अगर लेते हैं तो। इसके बाद किसान भाइयों अगर आप धनिया की मार्केट प्राइस करें तो धनिया भी दो सौ ढाई सौ रुपये प्रति केजी के हिसाब से मिल रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आप धनिया के हरी हरे धनिया की खेती करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। हरे धनिया में क्या होता है किसान भाइयों कि ये लगातार आपको मार्केट उठाइए, ले जाके मार्केट भेजिए। और हरे धनिया की खेती इसलिए है क्योंकि यहाँ पे आप तीन सौ पैंसठ दिन हरे धनिया की खेती करके लगातार पैसा कमा सकते हैं और साथ में अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। तो हरे धनिया की खेती करना ही बहुत ही लाभदायक होता है, बहुत सारे किसान भाई कर भी रहे हैं। तो अगर आपने अभी तक हरी धनिया की खेती नहीं किया है तो जल्द से जल्द कीजिएगा, इससे आपको अच्छा खासा मुनाफा होने ही वाला है। और किसान भाई के साथ में अगर आप चाहते हैं भी और भी खेती करना चाहते हैं तो इसके लिए आप धनिया के साथ साथ हरे मिर्चे की भी खेती कर सकते हैं। इसका भी बहुत ही लाभदायक उपाय होता है, बहुत ही अच्छा प्रॉफिट होता है हरे मिर्ची की भी, जो कि कमाल की प्रॉफिट होती है हरे मिर्चे को लेकर के। हरा मिर्चा एक ऐसी खेती है जिससे हरे मिर्ची की लगातार मांग बढ़ती जा रही है और ठंडियों महीने में लगातार हरे मिर्चे के आसार भी डाले जाते हैं, बहुत सारे लोग मांग भी करते हैं। तो आप हरे मिर्चे की भी तैयारी कर सकते हैं और हरे मिर्चे का की खेती करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। मैंने कई सारे वीडियो में हरे मिर्चे पर भी टिप्पणी में लगातार वीडियो बनाया है अच्छे तरीके से, उसका भी आप देख सकते हैं। अगर साथ में अगर और भी खेती के लिए बात करें तो यहाँ पे आप बैगन की भी खेती कर सकते हैं। बैगन की खेती करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं इसमें पड़ता है। बैगन खेती के लिए आपको सिंपल इसे करना कुछ नहीं किसान भाइयों, आपको गांचियों को लगातार एक बेड में तैयार करना है। बैगन खेती भी लगातार मार्केट में मांग हो रही है, बैगन की भी कीमत लगातार मार्केट से बढ़ रही है, यानी कि चालीस रुपये पैंतालीस रुपये किलो की बैगन की भी खेती चल रही है। तो यहाँ पे आप बैगन की खेती करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। तो कहीं ना कहीं आप इन सब्जियों को का मुनाफा कमाइए, लगातार आपको प्रॉफिट ही होने वाला है। क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं कि बैगन और मिर्च, टमाटर, धनिया, ये सब चीज़ें बहुत ही मार्केट में लगातार प्रचलन में है और लगातार इनकी मांगें जो बढ़ रही हैं और साथ में इनके महंगाई की जो मांग है, भाव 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 टू भाव यानी कि भाव से प्लस में आपको मिल रही हैं। तो कहीं ना कहीं आपको इस चीज़ों पर ध्यान देना चाहिए। तो इन सब्जियों को आप लगा के मार्केट से अच्छा खासा प्रॉफिट, अच्छा खासा प्राइस कमा सकते हैं। तो जो किसान भाइयों आप इन सब सब्जियों का ज़रूर से ज़रूर तैयारी करें और इससे अच्छा खासा आपको फ़ायदा होने ही वाला है बैगन की सब्जियों में। साथ में किसान भाई अगर अभी तक आपने आलू खेती नहीं की है तो आप आलू की भी खेती कर लीजिएगा। आलू की खेती से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। आलू की खेती शुरू हो चुकी है, आप भी नहीं की है तो जल्द से जल्द कीजिएगा आलू की खेती, आपके लिए भी फ़ायदेमंद होने ही वाला है। तो किसान भाइयों ये थी आज की टॉप सब्जियां जो कि अभी नवंबर के दिनों में लगातार मांग बढ़ रही है, लगातार इसकी मांगें लगातार बढ़ती जा रही हैं और इससे आपको अच्छा खासा फ़ायदा होने ही वाला है। तो इन सब्जियों को लगा के आप मार्केट से अच्छा खासा मुनाफा ले सकते हैं और अपनी गरीबी की दलदल से बाहर निकल सकते हैं। तो किसान भाई आपको कैसी लगी इन सब्जियों के बारे में जानकारियाँ हमें कमेंट्स में जरूर शेयर कीजिएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, एक प्यारा सा कमेंट कमेंट्स में जरूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइएगा लगातार के लिए। मैं आप लोग के लिए मैं लगातार अपने चैनल के माध्यम से हर सब्जियों के बारे में जानकारियाँ लेकर के आते रहता हूँ, ताकि मार्केट के भाव टू भाव आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता रहे, आप अच्छी तरीके से सब्जियों की खेती कर सकें। किसान भाइयों, अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए किसी किसी जानकारियों के बारे में लेकर के। तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।